नमस्कार, आज मैं आप लोगों के सामने karnataka first PUC का TULSIDAS के दोहे का जो एक दोहा छूट गया था, जिसको मैं एक्सप्लेन नहीं कर पाई थी अपने प्रीवियस वीडियो में, ओके, उसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझसे पूछ रहे हैं कि मैम आपने इस दोहे को एक्सप्लेन नहीं किया है, तो मैंने सोचा कि चलो मैं उसका एक सेपरेट वीडियो बना करके डाल देती हूँ। तो इसका जो सेकंड दोहा है, ओके, उसको मैं अभी एक्सप्लेन कर रही हूँ। ओके, जग तेरह छत्तीस है, राम चरण छह तीन। ओके, जग तेरह छत्तीस है, राम चरण छह तीन, तुलसी देखो विचार हिय है यह मतो प्रवीण। ओके, प्रवीण। ओके, मैं फिर से इस दोहा को पढ़ रही हूँ। जग तेरह छत्तीस है, राम चरण छह तीन, तुलसी देखो विचार हिय है यह मतो प्रवीण। ओके, ओके, छत्तीस मतलब थर्टी सिक्स, ओके, चरण मतलब स्टेप, ओके, छह और तीन का मतलब हो रहा है यहाँ पे सिक्सटी थ्री, ओके, विचार मतलब थॉट्स, ओके, हिये मतलब हृदय, ओके, और प्रवीण मतलब कि निपुण लोग, ओके, जो चीज किसी चीज में बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट हैं। ओके, आइए अब हम इस दोहा को एक्सप्लेन करना शुरू करते हैं। ओके, तुलसीदास जी कहते हैं कि इस दुनिया में भांति भांति के लोग हैं, बहुत तरह के लोग हैं। ओके, ध्यान से सुनना इसे। तुलसीदास जी कहते हैं कि इस संसार में हर तरह के लोग हैं। ओके, तरह तरह के लोग हैं। किसी कोई किसी के विचार बहुत अच्छे होते हैं, कोई बहुत सीधा होता है। ओके, और लोगों में जनरली पटरी नहीं खाती है, लोगों में बनती नहीं है, लोग एक दूसरे को अपना दुश्मन समझते हैं और उनके बीच में जनरली छत्तीस का आंकड़ा होता है। छत्तीस का आंकड़ा एक मुहावरा है, यानी हमेशा वो एक दूसरे से लड़ते रहते हैं, हमेशा एक उनमें क्लैशेस होती रहती हैं। लेकिन ओके, जब वो भगवान के पास जाते हैं, ओके, जब वो भगवान के पास जाते हैं, रामचरण छह तीन, ओके, जब इस दुनिया में रहते हैं, सांसारिक दुनिया में रहते हैं, तो उनमें छत्तीस का आंकड़ा रहता है। लेकिन जब, जब वो भगवान के पास जाते हैं तो सारे दुश्मन जो हैं, जैसे आप थर्टी सिक्स लिखते हो और थर्टी सिक्स का जब उल्टा आप करोगे, रिवर्स करोगे, तो वो सिक्सटी थ्री हो जाएगा। ओके, तो इस संसार में रहते हुए लोग जो हैं आपस में लड़ते रहते हैं, लेकिन जैसे ही वो भगवान राम की चरण में जाते हैं, भगवान राम के पास जाते हैं, तो उनकी दुश्मनी जो है वो आपस में मिट जाती है, खत्म हो जाती है। ओके, उनकी दुश्मनी जो है वो आपस में खत्म हो जाती है, समाप्त हो जाती है। ओके, क्योंकि भगवान के पास जैसे ही वो जाते हैं, भगवान राम के चरण में जैसे ही वो जाते हैं, उनका हृदय जो है यानी उनका हार्ट जो है, उनके मन का जो मैल है वो पूरी तरह से भगवान राम के चलते साफ हो जाता है। उनके मन में, दो दुश्मनों के मन में किसी तरह की कोई कोई दुश्मनी फिर बाकी नहीं रहती है। ओके, उनके पास जा है यह मतो प्रवीण। ओके, उनके पास जाने से सारे लोग जो हैं वो अच्छे हो जाते हैं, निपुण हो जाते हैं, एक्सपर्ट हो जाते हैं और अपनी जिंदगी को वो स्मूथली यानी आराम से शांतिपूर्वक जीना शुरू कर देते हैं। आशा करती हूँ कि मैंने जो ये दोहा बचा हुआ था TULSIDAS जी के दोहे, ओके, उसको जो एक सेकंड दोहा ये है उसको मैंने जो एक्सप्लेन किया है आपको समझ में आ गया होगा। यदि ऐसा है तो मेरे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लेना, अपने कमेंट्स मुझे ज़रूर बताना। Thank you.